car for sale simulator. तो अगर आप इसको प्ले स्टोर में जाके सर्च करोगे तो आपको ऐसे बहुत सारे गेम्स देखने को मिलेंगे, जैसे कि car seller simulator dealership, car for trade seller simulator, car seller simulator 2023, फलाना ढिमकाना, यार बहुत सारे गेम्स है, जिनमें से अगर आप ये ढूँढने जाओगे कि कौन सा असली है तो वो रेगिस्तान में पानी ढूँढने जैसा है। बट वेट वेट, आपको कुछ भी ढूँढने की जरूरत नहीं है। आज मैं इन सारे गेम्स को ट्राई करूँगा एंड आपको बताऊँगा कि इन सारे गेमों में से कौन सा बेस्ट है एंड कौन सा आपको इंस्टॉल करना चाहिए। ओके गाइस, तो पहले हम इसको इंस्टॉल करने वाले हैं car for trade seller simulator, जो कि अभी अर्ली एक्सेस पे है और इसके जो फोटोज है ना वो भाई बहुत ही ज्यादा रियलिस्टिक से लग रहे हैं। तो देखते हैं कि भाई गेम के अंदर भी वैसा ही है या फिर हमें चूना लगा दिया। All right guys, welcome to car for trade seller simulator. तो ये हमारा ऑफिस है जो कि भाई बहुत ही अच्छा तो नहीं है, मतलब एकदम डिसेंट सा है। और यहाँ पे तीन सोफा है जहाँ पे हम आके बैठ सकते हैं। एंड भाई यहाँ पे ऑफिस के अंदर एक पेड़ भी रखा हुआ है जो कि भाई बहुत ही अच्छी बात है। एंड ये हमारा कंप्यूटर है जहाँ पे हम गाड़ियों को लाके ना सेल में लगा सकते हैं। बाकी यहाँ फिलहाल इन सबको ना साइड में रखते हैं और सीधा यहाँ से ना नेबरहुड चलते हैं, वहां पे जाके देखते हैं कि वहां का सीन कैसा है। बट उससे पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि इस गेम के जो कंट्रोल्स है ना वो बहुत ही ज्यादा घटिया है। मतलब मेरे को ना इसका कैमरा एंगल चेंज करने में बहुत ही ज्यादा प्रॉब्लम हो रही है। तो हो सकता है कि ये गेम अभी अर्ली एक्सेस पे है इसलिए ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है। बाकी जब ये गेम पूरी तरह से आ जाएगा तब शायद ऐसा प्रॉब्लम ना हो। तो देखते हैं क्या होता है। बाकी यहाँ से ना सीधा नेबरहुड चलते हैं। नहीं नहीं भाई, यहाँ पे रेसिडेंटल एरिया नाम है तो वहां पे ही चलते हैं। ओके गाइस, यहाँ पे मैं रेसिडेंटल एरिया में आ चुका हूँ और यहाँ पे ना सामने एक मैडम जी गाड़ी बेच रही है। तो देखते हैं कि भाई इस गाड़ी का प्राइस कितना है। हाँ मैडम जी बताओ इस गाड़ी का प्राइस कितना है? Six thousand six hundred seventy two dollar भाई। तो यहाँ पे ना थोड़ा सा बार्गेन करते हैं और इस कार को ना फाइव थाउजेंड में लेने की कोशिश करते हैं, देखते हैं कि देती है कि नहीं। तो यहाँ पे मैंने इसको पांच सौ डॉलर नहीं भाई पांच हजार डॉलर डालना था, इतने में तो मेरे को चप्पल मारेगी ये। ओके भाई फिलहाल तो इसने चप्पल तो नहीं मारा, बट अभी ना यहाँ पे फाइव थाउजेंड ऑफर करते हैं, देखते हैं देती है कि नहीं। ओके भाई इतने में भी नहीं दे रही है, इसको ना वही रुपए चाहिए जो कि इसने पहले बोला था। साले किस दिन तू मेरे को बाहर मिल गई ना, तेरे को इतने चाटे मारूंगा, इतने चाटे मारूंगा, तू मेरे घर पे आके वो कार दे के जाएगी।
झुक के रहना पड़ेगा मेरे आगे।
कोई नहीं कोई नहीं भाई, यहाँ पे सामने एक मैडम जी कार बेच रही है, इनसे पूछते हैं और इनसे गाड़ी खरीदते हैं। ये थोड़ी सी मेरे को अच्छी लग रही है। हाँ तो मैडम जी कितने बेच रही हो ये कार? Three thousand six hundred eighteen dollar. Okay तो यहाँ पे ना मैडम जी को थ्री थाउजेंड ऑफर करते हैं। भाई मेरे को पक्का लग रहा है कि ये मैडम जी मेरे को कार बेच देगी। I was expecting a better offer. यार मेरी शक्ल इतनी बुरी है क्या, कोई मेरे को कार ही नहीं बेच रहा। भाई मेरे को पक्का लग रहा है कि ये इसकी बहन है, इसको मैंने गाली दिया ना इसलिए इसने मेरे को कार नहीं बेचा। ठीक है
सह लेंगे थोड़ा सा।
भाई मैं नेबर उड़ के ना दूसरी साइड में आ चुका हूँ और यहाँ पे ना काफी सारी गाड़ियां हैं और ज्यादातर गाड़ियां ना यार पर्पल कलर की है। यहाँ पे भी गाड़ियां हैं और यहाँ पे भी गाड़ियां हैं और ये देखो भाई बीएमडब्ल्यू की कार है जो कि बहुत ही ज्यादा मस्त लग रही है।
रुको यार, मैं ना एक बार इसका प्राइस पूछता हूँ कि मैडम जी इसको कितने बेच रही है। मैडम जी कितने बेच रही हो? सिक्सटी थाउजेंड में बेच रही है यार, ये तो मेरे औकात से बाहर है, मेरे पास सिर्फ सात हजार चार सौ डॉलर समथिंग पड़े हुए हैं। हाँ, हाँ, यहाँ पे एक मैडम जी एसयूवी बेच रही है जो कि मेरे को नहीं चाहिए, मतलब मेरे पास पैसे नहीं है। हाँ, यहाँ पे एक अंकल ब्लैक कलर की फोर्ड की कार बेच रहे हैं और भाई सामने मेरे को एक ग्रीन कलर की कार दिख रही है। ये कौन सी कार है भाई? ओके भाई ये मर्सिडीज की कार है जो कि बहुत ही ज्यादा मस्त लग रही है। यार मैं इसका प्राइस पूछूं क्या? नहीं, नहीं छोड़ो छोड़ो भाई, ये बहुत ही ज्यादा महंगी होगी, बेकार में अपनी ही बेइज्जती हो जाएगी। एक सेकंड यार, वो देखो सामने मेरे को एक कंफर्टेबल कार दिख रही है जो कि यार बहुत ही ज्यादा डैमेज है, ये शायद से मेरे को सस्ते में मिल जाएगी। यार कार का कलर और मैडम जी के शर्ट का कलर एकदम सेम है, तो मैडम जी कितने बेच रही हो? फोर्टी थाउजेंड मैं दूंगा वो भी इस कार के लिए। पर पागल औरत निकल यहाँ से। ओके भाई यहाँ पे ये आंटी जी ये नैनो कार बेच रही है, इसको परचेज करते हैं। ये शायद से मेरी औकात की है। इसका प्राइस कितना है मैडम जी? Okay five thousand one hundred sixty six dollar, तो इसको ना फाइव थाउजेंड ऑफर करते हैं, ये शायद से मेरे को मिल जाएगी। और मिल गई भाई, ये देखो फाइव थाउजेंड डॉलर में हमें ये कार मिल चुकी है जो कि नैनो कार है। अभी इस कार को ना सीधा हमारे ऑफिस लेके चलते हैं और जाके सेल में लगाते हैं, देखते हैं कि भाई कितने देर में इस गाड़ी को खरीदने के लिए कस्टमर आते हैं। भाई गाड़ी तो यहाँ पे बहुत ही मस्त भाग रही है, बस इसका कैमरा एंगल अगर चेंज होता तो और भी बढ़िया होता, लेकिन नहीं यार मैंने गलती से गाड़ी से बाहर निकलने वाला जो बटन था उसको दबा दिया। बट कोई नहीं कोई नहीं, इस बार भाई मैं बहुत ही ध्यान से चलाऊंगा। पांच हजार में खरीदी है, कोई फ्री में तो नहीं मिली है, तो ध्यान से ही चलाना पड़ेगा। भाई अभी तक तो ये गेम बहुत ही सही चल रहा है, लेकिन ये क्या हो रहा है भाई? अबे मेरी गाड़ी किधर जा रही है? भाई गाड़ी का कंट्रोल मेरे पास है लेकिन ये जा किधर रही है? अबे कौन लेके जा रहा है? भाई जंगल में घुस गया मेरी गाड़ी। ये क्या है भाई, गाड़ी के कंट्रोल्स देखो मेरे पास ही है, तो ये अपने आप जंगल में कैसे घुस सकती है? भाई ये तो पक्का इस गेम का एक बग है, लेकिन ये कैसा बग है भाई, गाड़ी अपने आप जंगल में घुस गई। यार क्या फूटी किस्मत है, अभी मेरे को जंगल के अंदर गाड़ी ढूंढने के लिए जाना पड़ रहा है। अभी किधर है, कहाँ पे गई? वो रहा वो रहा भाई, पीला पीला सा दिख रहा है वहां पे ये गाड़ी। भाई इस गेम को इंस्टॉल ही मत करना, मैं बता रहा हूँ। मान लो तुम कोई लग्जरी गाड़ी खरीद के जा रहे हो और गाड़ी अचानक से जंगल में घुस गई, तुम ना गाड़ी ढूंढते ही रह जाओगे। ओके भाई फाइनली हमें हमारी कार मिल चुकी है, लेकिन ये रिमोट कंट्रोल बन चुकी है भाई। ये देखो मैं गाड़ी के बाहर हूँ लेकिन मैं इसको कंट्रोल कर सकता हूँ। ओ भाई ये देखो मैं इसको ऐसे ही चला भी सकता हूँ। यार ये तो बहुत ही बढ़िया चीज है, मतलब जिन लोगों ने भी बचपन में रिमोट कंट्रोल कार चलाई है ना, वो इसको अच्छी तरह से रिलेट कर पाएंगे कि इसमें कितना मजा आता है। बाकी हाँ यार इस गेम में बग्स तो है और इस गेम के जो कंट्रोल्स है ना वो भी बहुत ही ज्यादा घटिया है, तो इस गेम को अभी साइड में रखते हैं, अभी दूसरा गेम इंस्टॉल करते हैं। ओके तो नेक्स्ट हम इस गेम को इंस्टॉल करने वाले हैं car saler simulator 2023। आ, भाई फोटोज देख के तो ये भी बहुत ही ज्यादा अट्रैक्टिव लग रहा है। अभी इसके अंदर जाके देखते हैं कि अंदर कैसा है। बाहर से तो यार सभी अच्छे लगते हैं। All right guys, welcome to car seller simulator 2023। तो ये हमारा ऑफिस है जिसके सामने यार तीन पंपकिन्स पड़े हुए हैं, शायद से इनका हेलोवीन इवेंट ना अभी तक गया नहीं।
और ये इस ऑफिस का इंटीरियर है जो कि यार बहुत ही ज्यादा बेसिक सा है, मतलब पिछले वाले से तो बहुत ही ज्यादा लो क्वालिटी का है। बाकी छोड़ो इसको, अभी ना हम सीधा यहाँ से नेबरहुड जाते हैं और वहां पे जाके देखते हैं कि वहां का सीन कैसा है। पिछले वाले गेम में ना नेबरहुड में ही ज्यादा लफड़ा हुआ था, कोई मेरे को गाड़ियां ही नहीं बेच रहा था। आई होप कि इस गेम में कोई तो मेरे को गाड़ी बेच दे। आ, तो यार यहाँ पे ना नेबरहुड का ऑप्शन नहीं है, यहाँ पे विलेज का ऑप्शन है। तो यार विलेज में ही चलते हैं, विलेज भाई ज्यादा बेटर होता है शहरों से, मतलब उतना ज्यादा पॉल्यूशन नहीं होता। ओके तो भाई फाइनली इस गेम के विलेज में मैं आ चुका हूँ, लेकिन यार यहाँ पे ये लोग कौन सी कार बेच रहे हैं? ये तो नाइनटीज के जमाने की कार लग रही है। यार इन लोगों ने गेम का नाम रखा है 2023 car for sale simulator और गाड़ी बेच रहे हैं नाइनटीज के जमाने की, और ऊपर से इसका प्राइस भी भाई बहुत ही ज्यादा है, तो इसको तो मैं नहीं लेने वाला। बाकी यहाँ पे ना मेरे को सारे कार्स एक जैसे ही लग रहे हैं, मतलब नाइनटीज के, नाइनटीज के जमाने के। बट फिर भी एक बार चारों तरफ घूम के देख लेते हैं, अगर कोई अच्छी गाड़ी मिली तो उसको खरीद लेंगे। आ, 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 यहाँ पे यार एक रेड कलर की कार खड़ी है जो कि थोड़ी सी मॉडर्न लग रही है, मतलब नाइनटीज के जमाने की तो नहीं है, बट ये बहुत ही ज्यादा महंगी भी होगी, तो छोड़ो इसको। एक सेकंड यार, आज ना यहाँ पे कार मार्केट ओपन है, मैंने अभी तक ना नोटिस ही नहीं करी। यार कार मार्केट में बहुत ही लग्जरी लग्जरी गाड़ियां आती है, तो एक बार कार मार्केट चल के देखते हैं कि कौन कौन सी गाड़ी आई हुई है। ऑल राइट गाइस, यहाँ पे मैं कार मार्केट में आ चुका हूँ, लेकिन यार ये क्या है भाई? फोटोज में तो ये लोग पोर्शे, फरारी और मर्सिडीज जैसी गाड़ियों को दिखा रहे थे, लेकिन यहाँ पे है कहाँ भाई? यार मेरे को पक्का लग रहा है कि इन लोगों ने हमको चूना लगा दिया, बट कोई नहीं छोड़ो, वो शायद से ऑक्शन में मिलती होगी। अभी ना यहाँ से एक सस्ती सी कार ही उठाते हैं और सीधा यहाँ से ऑफिस चलते हैं। ओके भाई, ये रेड कलर की कार ना मुझे थोड़ी सी ठीक ठाक लग रही है, अभी इसको ही सीधा परचेज करते हैं। मैं भाई बार्गेन नहीं करने वाला आज, तू भाई ऐस कर। तो चलो इसको मैंने परचेज कर लिया है, अभी इसको लेके ना सीधा ऑफिस चलते हैं और इसको सेल में लगाते हैं। और यार इन लोगों ने तो यहाँ पे स्टीयरिंग डाल दिया है, मतलब फुल एकदम रियल वाली ड्राइविंग की फील आ रही है। बाकी यार इस गेम में ना अभी तक मेरे को कोई भी बग देखने को नहीं मिला, ये बहुत ही अच्छी बात है, नहीं तो पिछले वाले गेम में गाड़ी भाई अपने आप ही भाग रही थी। वेल, तो मैं यहाँ पे अपने ऑफिस में आ चुका हूँ और अभी ना इस कार को यहीं पे पार्क करते हैं और इसको फटाफट से ना सेल में लगाते हैं, देखते हैं कि भाई यहाँ पे कितनी देर के बाद कस्टमर आते हैं। आ, तो मैं इस कार को ना 3128 डॉलर में खरीद के लाया और अभी ना मैं इसको 8000 की बेचने वाला हूँ। हाँ मेरे को पता है कि ये थोड़ा सा ओवर प्राइस हो गया, बट देखते हैं कि कोई कस्टमर इसको खरीदने के लिए आता है कि नहीं। तो जब तक यहाँ पे कस्टमर्स आते हैं ना तब तक मैं एक बार अपना कंटेनर देख के आता हूँ भाई, जहाँ पे मैं रात को सोने वाला हूँ। ओके भाई, तो ये हमारा कंटेनर है जहाँ पे हम रात को सोने वाले हैं। यार ये तो पीसी वाले से भी बहुत ही ज्यादा मस्त लग रहा है, मतलब पीसी वाले में ना एक टूटा फूटा कंटेनर उन लोगों ने लगा दिया था। बाकी यार अभी आ ही गए हैं तो एक झप्पी मार ही लेते हैं। इसका बेड भी भाई एकदम लग्जरी क्वालिटी का लग रहा है। गुड मॉर्निंग गाइस, कल मैं सो गया था और मैंने ना एक बहुत ही बढ़िया सपना देखा कि मेरे ऑफिस में ना उस गाड़ी को खरीदने के लिए बहुत सारे कस्टमर्स आ चुके हैं।
तो फटाफट से जाके देखते हैं कि भाई मैंने सपना ही देखा था या फिर वो सच में हो चुका है। अबे यार ये क्या है भाई, मैंने तो सपने में दो लाख कस्टमर्स देखे थे, यहाँ पे सिर्फ दो ही कस्टमर्स, दो नहीं भाई तीन कस्टमर्स आए हैं। और यार ये बंदा एट थाउजेंड में इस कार को लेके चला गया। भाई मैं इस गाड़ी को three thousand one hundred twenty eight dollar में खरीद के लाया था और इसको मैंने डबल से भी ज्यादा प्राइस में बेचा। यार ये गेम मेरे को एकदम मस्त लगा। आप इस गेम में ना बहुत सारे पैसे कमा सकते हो और इस गेम में ना ज्यादा कुछ बग भी नहीं है, बस इसके जो गाड़ी के मॉडल्स होते हैं ना वो थोड़े से ओल्ड मॉडल के हैं। ओके गाइस, तो नेक्स्ट हम इंस्टॉल करने वाले हैं कार सेलर simulator dealership. और भाई इसके फोटोज देख के तो लग रहा है कि ये पीसी वाले से भी ज्यादा बेटर है। अभी इसके अंदर जाके देखते हैं कि भाई असली सीन कैसा है। All right guys, welcome to car seller simulator dealership. तो ये है हमारा ऑफिस, जहां पे हमें ना पहले इन सारे कचरे को क्लीन करना पड़ेगा, तब जाके हम ऑफिस के अंदर एंटर कर सकते हैं, जो कि रियल वाले में भी वैसा ही है। तो फटाफट से यार इस कचरे को ना पहले क्लीन करते हैं।
A few moments later.
Well well, भाई बहुत ही मुश्किल से मैंने सारा कचरा क्लीन कर दिया है और ये कुछ इस ऑफिस का इंटीरियर है जो कि यार ठीक ठाक है और ये ना काफी ज्यादा बड़ा भी है। एंड ये हमारा कंप्यूटर है जिसका इंटरफेस यार एकदम पीसी वाले के जैसा है, मतलब मान लो पीसी वाले का एकदम डुप्लीकेट है ये वाला गेम। यहाँ पे देखो पीसी वाले में जैसे अपग्रेड्स ऑप्शन होते हैं ना, यहाँ पे भी वैसे ही सेम एकदम अपग्रेड्स ऑप्शन है, जहाँ पे आप अपने ऑफिस को ना एकदम अच्छी तरीके से कस्टमाइज कर सकते हो अपने हिसाब से। बाकी मैंने इस ऑफिस का ना नाम को चेंज कर दिया है, जो कि आपको कैसा लगा मेरे को कमेंट्स में जरूर से बताना। अभी फिलहाल यहाँ से ना सीधा नेबरहुड चलते हैं और वहां पे देखते हैं कि भाई वहां का इंटरफेस कैसा है। बट एक सेकंड यार, ये इतना बड़ा एरिया कौन सा है? ओके भाई ये जंकयार्ड वाला एरिया है। भाई यहाँ पे जंकयार्ड इतना बड़ा है यार, भाई मोहल्ले की सारी गाड़ियां तो इस जंकयार्ड में ही घुस जाएगी। बट हाँ मजाक की बात साइड में, अभी ना यहाँ से सीधा नेबरहुड चलते हैं, मुझे भाई नेबरहुड देखना है इस गेम का। ऑल राइट गाइस, यहाँ पे मैं नेबरहुड में आ चुका हूँ और यार यहाँ का नेबरहुड भी ना पीसी वाले से थोड़ा सा मिलता जुलता है, मतलब थोड़ा नहीं बहुत ही ज्यादा मिलता जुलता है। आ, यहाँ पे सामने एक मैडम जी टेस्ला की कार बेच रही है। हाँ मैडम जी कितने में बेच रही है कार? थर्टी नाइन थाउजेंड डॉलर। यार मेरे पास तो उतने पैसे हैं भी नहीं, मेरे पास सिर्फ सात हजार चार सौ अस्सी डॉलर पड़े हुए हैं। आ, यहाँ पे सामने एक और मैडम जी और एक टेस्ला की कार बेच रही है। मैडम जी आपके टेस्ला की प्राइस कितनी है? फिफ्टी वन थाउजेंड डॉलर। भाई ये भी बहुत ही ज्यादा है यार। भाई मैं ना बार बार पूछ के मेरी बेइज्जती कर रहा हूँ, यहाँ पे हर एक कार ना मेरे औकात से बाहर है, तो मुझे ना कोई अपनी लेवल की कार ढूंढनी पड़ेगी। एक सेकंड भाई, यहाँ पे सामने मेरे को एक सुप्रा दिख रही है और ये सुप्रा यार ये दादी जी बेच रही है। भाई देखो दादी जी के पास सुप्रा है और मैं कहाँ भिखारियों जैसे घूम रहा हूँ। आ, तो दादी जी इस कार का प्राइस कितना है, कितने में बेच रही हो? सिक्सटी एट थाउजेंड डॉलर। भाई यार बहुत ही ज्यादा महंगी है और दादी जी तो फुल मूड में है, एक भी पैसा कम नहीं करेगी। हाँ भाई फिलहाल तो मेरे को एक सस्ती सी कार लेके ही यहाँ से जाना पड़ेगा। ओके तो यहाँ पे मेरे को एक कार मिल चुकी है जो कि मेरे औकात की है, मैं इसको ले सकता हूँ। मैडम जिसकी प्राइस कितनी है जल्दी से बता दो। Two thousand nine hundred fifty eight dollar. Okay भाई फटाफट से इसको परचेज करते हैं और इसको लेके ना सीधा यहाँ से ऑफिस चलते हैं। ऑल राइट गाइस, यहाँ पे मैं शॉर्टकट मार के ना सीधा यहाँ पे ऑफिस में आ चुका हूँ और अभी ना इस कार को यहाँ पे पार्क करते हैं और इसको ना सेल में लगाते हैं।
ओके तो मैं इस कार को ना ऑलमोस्ट थ्री थाउज़ेंड डॉलर में खरीद के लाया तो मैं इसको सीधा फाइव थाउज़ेंड डॉलर की बेचूँगा। तो यहाँ पे मैंने इस कार को सेल में लगा दिया है। तो जब तक यहाँ पे ना कस्टमर्स आते हैं तब तक मैं ना यहाँ पे थोड़ा सा आजू बाजू घूम के आता हूँ, देखता हूँ कि यहाँ पे और कौन कौन सी चीजें। भाई यहाँ पे कस्टमर आ चुके हैं यार, इस गेम में इतनी जल्दी कस्टमर भी आ गए। भाई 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 यहाँ पे तीन कस्टमर आ चुके हैं। अब इनसे बात करते हैं कि ये कितने में इस गाड़ी को खरीदेंगे। ओके भाई ये बंदा तो फाइव थाउजेंड में इस कार को लेने के लिए रेडी हो चुका है, तो फटाक से बेच देते हैं। भाई ये गेम मेरे को सबसे ज्यादा बेस्ट लगा अभी तक मैंने जितने भी गेम्स खेले ना, ये सबसे ज्यादा बेस्ट है। एंड यहाँ पे रात भी हो चुकी है, तो फटाफट से यहाँ से ना सोने चलते हैं। मैं भी तो देखूं भाई इस गेम में मेरा कंटेनर कैसा है। ओके गाइस तो ये हमारा कंटेनर है जो कि यार बहुत ही ज्यादा बेसिक सा है, बट कोई नहीं, इस गेम में ना हम अपना खुद का हाउस खरीद सकते हैं, तो इसकी हमें कोई जरूरत तो है नहीं। गुड मॉर्निंग गाइस, सुबह हो चुकी है और आज ना यार यहाँ पे कार मार्केट ओपन है, तो फटाफट से यार वहां पे चलते हैं, आपको एक बार कार मार्केट भी दिखा देता हूँ। तो ये कुछ इसका कार मार्केट है जहां पे आप देखो चारों तरफ आपको लग्जरी गाड़ियां दिखेगी, बट पिछले वाला जो गेम था ना वहां पे एक भी भाई लग्जरी गाड़ी नहीं थी। यहाँ पे देखो मर्सिडीज है, यहाँ पे फोर्ड की कार है, यहाँ पे सुप्रा भी है, और ये देखो बीएमडब्ल्यू की कार है, और ये देखो भाई यहाँ पे फरारी की भी कार है। भाई ये गेम तो मेरे को एकदम मस्त लगा, आप जो भी बोलो। एंड पीसी वाला जो कार फॉर सेल है ना, वहां पे आपको एक रेड बार देखने को मिलता है जो कि इस गेम के अंदर भी देखने को मिलता है, मैं आपको अभी दिखाता हूँ। तो ये कुछ इसका रेड बार है, मैं आपको अंदर से भी दिखा देता हूँ। यहाँ पे भाई लोग बैठ के दारू पी रहे हैं और इसके पीछे भी एक एरिया है जहाँ पे ना लोग पत्ते खेलते हैं, बेट लगाते हैं, पैसे हारते हैं, जीतते हैं, बहुत कुछ होता है। और इस गेम में ना ऑक्शन भी है और कार ड्रैग रेस भी है भाई। सो, भाई अगर आपके पास पीसी नहीं है ना तो आप इस गेम को ना डेफिनेटली इंस्टॉल कर सकते हो, आपको एकदम पीसी वाला मजा इस गेम में आने वाला है। सो आई होप कि आपको ये वाला वीडियो अच्छा लगा होगा। एंड अगर आप चाहते हो कि मैं इस वीडियो का पार्ट टू भी बनाऊं जहां पे मैं और भी कार फॉर सेल के गेम्स को ट्राई करूं, तो मेरे को कमेंट्स में जरूर से बताना। एंड अगर चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे जरूर सेलेक्ट कर लेना। तो मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए till then take care, good bye.